प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक अक्लमंद इंसान, गरीब शागिर्द और भैंस का वाक्य सुनाने वाले हैं। अक्लमंद आदमी ने जब भैंस की चोरी की तो फिर क्या हुआ, आइए इसके बारे में बताते हैं। तो इस video को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए बिना वक्त ख़राब किए शुरू करते हैं आज की ये video. कहा जाता है कि गांव में एक ज़हीन शख्स रहा करता था जिसकी ज़हानत और अक्लमंदी का डंका दूर दूर तक बजता था। तमाम लोगों का कहना था कि उससे ज़्यादा ज़हीन इंसान इस पूरे गांव में कोई नहीं है। तो एक दिन एक गरीब आदमी को उस ज़हीन शख्स के बारे में पता चला, तो उसने इरादा किया कि क्यों ना वो उस अक्लमंद शख्स के पास जाकर उसके इल्म और ज़हानत से फ़ायदा हासिल करे। तो उस अक्लमंद की शागिर्दी करने के लिए वो आदमी उस शख्स की तरफ निकल पड़ा और कुछ घंटों की मुशक्क़त के बाद आखिरकार वो गरीब आदमी उस दानिश्वर के पास पहुंच गया। दानिश्वर से मुलाकात कर उस आदमी ने अपने बारे में उसे बताया और उसे बताया कि वो उसकी शागिर्दी में ज़िंदगी के कुछ अहम असबाक सीखने की नीयत से आया है, जिससे कि उसकी ज़िंदगी में कुछ बेहतरी आ सके। लेकिन उस अक्लमंद इंसान ने उस आदमी को अपनी शागिर्दी में लेने से साफ इनकार कर दिया और उसने कहा कि वो किसी भी इंसान को अपना शागिर्द बनाना पसंद नहीं करता। लेकिन गरीब आदमी ने उस अक्लमंद से इस बात की वजह पूछी कि क्यों वो उसे अपनी शागिर्दी में नहीं लेना चाहता। उस अक्लमंद इंसान ने उससे ये कहा कि उसकी शागिर्दी में रहना इतना आसान नहीं है, कोई शख्स उसके बताए हुए तरीकों पर अमल नहीं कर सकता। उस अक्लमंद ने यह भी कहा कि उसकी ज़हानत और तौर तरीकों को समझना किसी आम इंसान के बस की बात नहीं है। तो गरीब आदमी ने उस अक्लमंद शख्स से कहा कि वह इस बात का पुख्ता इरादा कर चुका है कि वो किसी भी कीमत पर उसकी शागिर्दी हासिल करके रहेगा। अब दानिश्वर के लाख मना करने के बाद भी वो आदमी अपने इरादे पर कायम रहा। चुनांचे उस आदमी के बहुत इसरार करने पर वो अक्लमंद उस गरीब को एक शर्त पर अपनी शागिर्दी में शामिल करने को तैयार हो गया। तो उस अक्लमंद शख्स ने उस गरीब आदमी को शर्त बताते हुए कहा कि मेरे किए गए किसी भी काम पर वो किसी किस्म का कोई सवाल या वजाहत नहीं मांगेगा। गरीब आदमी को ये मुआहिदा बेहतर महसूस हुआ और वो उस दानिश्वर शख्स की शागिर्दी में आ गया। इसके बाद उस दानिश्वर ने गरीब आदमी से एक सफ़र पर चलने के लिए कहा। चुनांचे वो दोनों सफ़र पर निकल पड़े और रास्ते में ही दिन ढलने लगा और रात की तारीखों के आसार नजर आने लगे और सफ़र भी अभी बहुत ज़्यादा लंबा था। उस दानिश्वर शख्स ने अपने शागिर्द से कहा, रात होने को है और रात में सफ़र करना मुनासिब नहीं। तो उन्होंने करीब ही मौजूद एक बस्ती में पनाह लेने का इरादा किया। पनाह लेने के लिए उन्होंने बस्ती में मौजूद एक घर के दरवाजे पर दस्तक दी। तो उस घर से एक शख्स बाहर आया। उस दानिश्वर शख्स ने उस आदमी से कहा कि हम मुसाफिर हैं और एक रात की पनाह चाहते हैं, जिस पर वो भला शख्स उन्हें अपने घर में पनाह देने को राज़ी हो गया और उन्हें अंदर आने की इजाज़त दे दी। उस शख्स के घर की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी और यूँ मालूम होता था कि उसका गुज़र बसर बहुत ही ज़्यादा तंगदस्ती में हो रहा है। चुनाचे उस शख्स ने उनके सामने खाना भी पेश किया और उन्हें आराम करने को एक बिस्तर भी दिया। खाना खाने के बाद दानिश्वर शख्स ने उस आदमी से पूछा कि उसका कामकाज क्या है।
उसका गुजर बसर कैसे होता है? जिस पर उस आदमी ने बताया कि घर के आसपास मौजूद मीलों तक की ज़मीन उसके बाप दादा की मिल्कियत है और उसके पास एक दूध देने वाली भैंस भी मौजूद है। उस आदमी ने बताया कि वो दूध के तीन हिस्से करता है। एक हिस्सा वो खुद और अपने बच्चों के लिए रखता है और दूसरा हिस्सा बेचकर उससे कुछ अनाज ले आता है और तीसरे हिस्से के दूध की दही बना लेता है, जिससे उसे घी मयस्सर हो जाता है। तो इस तरह से उसके घर का गुजर बसर उस एक भैंस के दूध से चल रहा है। उस आदमी की बात सुनकर दानिश्वर शख्स बहुत हैरान हुआ और उससे पूछने लगा कि तुम्हारे पास तुम्हारे बाप दादा की इतनी जागीर है तो तुम इस ज़मीन पर कोई फ़सल क्यों नहीं उगा लेते हो? अब उस पर वो शख्स कहने लगा, हाँ, लेकिन मेरे घर का गुजर बसर तो इस भैंस के दूध से ही चल रहा है, तो ऐसे में मुझे क्या ज़रूरत है कि मैं इतनी मेहनत करूँ और फ़सल उगाऊं? रात हुई तो उस शख्स ने दानिश्वर और उसके शागिर्द को आराम करने को कहा और खुद भी आराम करने को चला गया। आधी रात का वक्त था। दानिश्वर ने अपने शागिर्द से कहा कि हमें अभी सफ़र पर निकलना है और इस आदमी की ये भैंस भी अपने साथ ले चलो। दानिश्वर की बात सुनकर उसका शागिर्द सोच में पड़ गया। उसने दानिश्वर शख्स से उस अमल की वजाहत पूछनी चाहिए, लेकिन दानिश्वर शख्स ने उसे उन दोनों के बीच हुआ मुआयदा याद करवाकर उसे खामोश करा दिया कि वो उससे कोई सवाल या वजाहत नहीं मांगेगा। वो लोग खामोशी से उस शख्स की भैंस को साथ लेकर वहाँ से चले गए। अगली सुबह जब वो दोनों अपनी मंजिल पर पहुँचे तो उस अक्लमंद इंसान ने उस भैंस को एक व्यापारी को बेच दिया और उससे हासिल होने वाली रकम आधी खुद रख ली और आधी अपने शागिर्द को दे दी। शागिर्द जो कि रात के गुजरे उस वाक्य को लेकर अभी तक परेशान था, उसे बात नागवार गुजरी कि जिस शख्स ने उन्हें रात को अपने पास पनाह दी, खाने को दिया, तो उस अक्लमंद ने उसी के घर चोरी की। उसकी वो भैंस जो उसकी और उसके बच्चों की किफालत का अकेला जरिया थी, उससे भी बेच दिया। दानिश्वर के इस काम से उसके शागिर्द को बहुत गम और गुस्सा था। उसने सोचा कि शायद उसने गलत शख्स का इंतखाब किया है, इसलिए उसने इरादा किया कि वो अब उस दानिश्वर शख्स से अलग हो जाएगा और वो दानिश्वर शख्स को खैराबाद कहकर अपने गाँव वापस आ गया। अभी उसको काफी वक्त गुजर चुका था, लेकिन उस गरीब आदमी को बार बार उस शख्स का ख्याल आता जिसके घर उन्होंने चोरी की थी। उस गरीब शख्स का ज़मीर उसे इस बात पर बार बार मलामत करता रहा और आखिरकार उसने फैसला किया कि वो उसके पास जाएगा और बेची हुई भैंस की आधी कीमत उसे वापस अदा करेगा जो कि उसके हिस्से में आई थी। उस गरीब आदमी ने इरादा किया और उस शख्स के घर की तरफ निकल पड़ा। जब वो गरीब आदमी उस शख्स के घर पहुँचा तो वहाँ का मंजर देखकर वो दंग रह गया। उसने देखा कि जहाँ कुछ वक्त पहले एक खस्ताहाल मकान था, आज वहाँ एक आलिशान घर मौजूद है और घर के सामने बहुत से मवेशी भी मौजूद है।
और वो ज़मीन जो कुछ वक्त पहले बंजर पड़ी हुई थी, तो वहां पर अब बहुत सी फसलें तैयार थी। गरीब आदमी उस तमाम मंजर की तब्दीली पर बहुत ज़्यादा हैरान था और उसकी हकीकत जानने के लिए वो उसी घर के दरवाजे पर पहुंचा और दस्तक दी। उसकी हैरानगी में उस वक्त और इजाफा हो गया जब उसने उसी शख्स को अच्छा लिबास पहने हुए देखा जिस शख्स ने उन्हें पनाह दी थी। गरीब आदमी ने उन्हें बताया कि ये वही है जिसने उस रात उसके घर पर पनाह ली थी। तो इस पर वो शख्स कहने लगा कि ऐ दोस्त, उस रात आप और आपके साथी कहाँ चले गए थे और सुबह जब मैंने देखा तो आप अपने बिस्तर पर मौजूद नहीं थे और उसी रात मेरे साथ एक वाक़या पेश आया। मेरी वो भैंस जिसका मैं दूध निकाला करता था, वो भैंस कोई चुरा कर ले गया। अब उस शख्स का इतना ही कहना था कि वो गरीब आदमी उससे माफ़ी मांगने लगा और उस रात पेश आने वाला तमाम माजरा उसे बयान कर दिया और हिस्से में मिलने वाली रकम भी उस शख्स को पेश कर दी। चुनांचे उस शख्स ने यह रकम लेने से इनकार कर दिया और कहा कि अब मेरे पास अल्लाह का दिया बहुत कुछ है। गरीब आदमी ने तजस्सुस से उससे एक सवाल पूछा कि तुम्हारे हालत में इतनी बड़ी तब्दीली आखिर कैसे मुमकिन हुई और तुम तो गरीब थे, आखिर इतने अमीर कैसे हो गए? तो उस शख्स ने बताया कि जिस रात आप दोनों ने मेरी भैंस चुराई थी, उसके अगले दो दिन मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान रहा, गम में मुब्तला रहा, मगर जब मुझे एहसास हुआ कि मेरे अफसोस करने से कुछ हासिल नहीं होने वाला, तो उसके बाद मैंने हिम्मत की और अपनी इस बंजर ज़मीन पर मेहनत करना शुरू कर दी और अल्लाह ने मुझे इस मेहनत का ये सिला दिया कि मैंने इस ज़मीन पर बहुत सी फसल तैयार की जिसे मैंने बेचा और आज इसी वजह से मेरे पास ये बहुत सी दौलत है और महज इस ज़मीन पर खेती बाड़ी करके मैं अपना बेहतरीन गुजर बसर कर रहा हूँ। उस शख्स ने कहा कि जिसे मैं अपनी सहूलियत समझता रहा, दर हकीकत तो वो मेरी मजबूरी थी जो कि मुझे बेहतरी की कोशिश से रोकी हुई थी और आप लोगों ने मुझे उस मजबूरी से आज़ाद करके आज इतना काबिल बना दिया। शागिर्द को अब दानिश्वर शख्स के उस अमल की वजाहत मिल चुकी थी और उसे इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि उस दानिश्वर शख्स ने आखिर वो भैंस क्यों बेची थी और किसी बुरे इरादे से उसने वो भैंस नहीं चुराई थी, बल्कि उस इंसान को उसकी हकीकी काबिलियत दिखाने के लिए उसने ऐसा अमल किया था। तो दोस्तों, इस कहानी का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आप किसी और की चीज़ चुराएं और उसके पैसे अपने पास रख लें, बल्कि इसका असली मकसद तो ये है कि आप अपनी काबिलियत को पहचानें। तो दोस्तों, आज की video में बस इतना ही। मिलेंगे आपसे अगली video में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।